नमस्कार, मैं vishnu sharma आप सभी का आपके ही अपने चैनल vishnu atp में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की स्टोरी बहुत ही यूनिक है, बहुत ही अच्छी है। बहुत सारे नए वर्ड्स आपको तो यहाँ पे पहले ही लाइन में आपको बहुत सारे नए नए वर्ड्स की मीनिंग आपको देखने को मिलेगा, जैसे एमिकेबल लिखा हुआ है यहाँ पे, है ना, और भी बहुत सारे आपको इसके आगे आपको बहुत सारे नए नए वर्ड्स मिलने वाले हैं। और भी देखिए इस, इस टाइप से नए नए वर्ड्स जो आपने नहीं सुने होंगे तो आप सभी को आज जानने को मिलेगा। और यदि आपको आज की स्टोरी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करेंगे। ग्रामर हमेशा की तरह सीखेंगे, जहाँ पे हम टेंसेस सीखते हैं, वर्ब्स के फॉर्म सीखते हैं, पॉजिटिव वर्ब्स होते हैं वो सीखते हैं, इंट्रोडक्टिव वर्ड और भी बहुत सारी चीज़ें जो प्रपोजिशन होता है, बहुत सारी चीज़ें बहुत ही बारीकी से समझाने वाला हूँ। तो लास्ट तक बने रहेंगे, कॉपी पेन रखें ताकि नए वर्ड जो आपको लगे आपके लिए इंपॉर्टेंट है उसे आप नोट डाउन करेंगे। आज की स्टोरी का टाइटल है the words of a saint. ठीक है, सेंट यानी क्या होता है? संत। जैसे सेंट थॉमस बोलते हैं ना, तो एक्चुअल में english में भी सन्त का सेंट ऐसे ले लिया है। ठीक है, संत थॉमस एक्चुअल में संत है, उसी को सेंट बोलते हैं। सेंट यानी होता है संत, महात्मा को संत कहा जाता है। तो एक सन्त के शब्द, वर्ड्स यानी होता है शब्द। ठीक है, तो एक सन्त के क्या शब्द थे, चलिए देखते हैं। स्टोरी में बहुत पसंद आई है आपको। Once upon a time a learned saint, है ना। वंस अपॉन अ टाइम का मतलब हर बार आपको बताता हूं कि एक समय की बात है, एक बार की बात है, हम ऐसे यूज करते हैं। ठीक है, तो एक बार की बात है। अ लर्न सेंट, एक लर्न यानी क्या होता है? विद्वान। लर्न यानी सीखा हुआ, विद्वान को लर्न कहा जाता है। सेंट एक विद्वान संत, लिव्ड रहते थे, लिव का सेकंड फॉर्म लिव्ड, रहते थे, इन अ विलेज एक गांव में। क्लियर हो गया। तो एक बार एक विद्वान संत एक गांव में रहते थे। He was greatly appreciated for his wisdom and capability of bringing an amicable settlement to villagers problem. चलिए, इतना बड़ा पूरे ये सेंटेंस था, ये फुल स्टॉप तक के मैंने ले लिया, लेकिन कोई घबराने की बात नहीं है। जब इसे हम छोटे-छोटे पार्ट में ट्रांसलेट करेंगे तो आपको बहुत ही ईजी लगने वाला है। ठीक है, तो ही वॉज ग्रेटली, तो वह था, या फिर है ना, ही वॉज, वो क्या था, ग्रेटली यानी बहुत, ग्रेटली यानी होता है कि बहुत ज्यादा, उसे हम कहते हैं ग्रेटली। एप्रिसिएटेड यानी उसका बहुत ज्यादा उसे सराहना, सराहना की जाती थी, सराहना करने को अप्रिसिएटेड। ठीक है, तो उसकी सराहना, सराहना की जाती थी। फॉर यानी के लिए, हिज विजडम उसकी बुद्धिमानी के लिए, विजडम यानी बुद्धिमानी, एंड और कैपेबिलिटी, कैपेबिलिटी यानी होती है क्षमता, किसी कार्य को करने की क्षमता, योग्यता, आपको जो कैपेबिलिटी बोलते हैं। ठीक है, क्या करने की क्षमता, ऑफ ब्रिंगिंग, ब्रिंगिंग यानी होता है लाना, एंड एक एमिकेबल, है ना, एमिकेबल का मतलब होता है कि सौहार्दपूर्ण, मित्रतापूर्वक, सेटलमेंट, सेटलमेंट का मतलब होता है जो हम समझौता करवाते हैं, समाधान को सेटलमेंट बोलते हैं। To villagers, village apostrophe S कहा के कि गांव वालों की प्रॉब्लम्स यानी समस्याओं की। क्लियर हो गया। तो उसका बहुत ज्यादा सराहना क्यों किया जाता था? ग्रामीणों की समस्याओं का वो बहुत ही मैत्रीपूर्ण तरीके से, सौहार्दपूर्ण तरीके से समाधान निकालने के लिए उसकी बुद्धिमानी है ना, उसकी बुद्धिमत्ता की क्षमता की बहुत ज्यादा सराहना की जाती थी। क्योंकि क्या होता है, बहुत से लोग ऐसे निर्णय तो ले लेते हैं लेकिन दोनों में लड़ाई होती है, अरे उसका पक्ष ले लिया, उसका पक्ष ले लिया, लेकिन इतने अच्छे तरीके से सेटलमेंट कराते थे कि सब तारीफ करते थे कि भाई निपटारा भी करा दिया और बहुत ही एमिकेबली है, सॉरी एमिकेबल यानी बहुत ही सौहार्दपूर्ण तरीके से, मित्रतापूर्ण तरीके से। क्लियर हो गया। अब क्या हुआ तो बहुत लोग उसको तारीफ करते थे। The saint had studied all the epics and Vedas. The saint यानी संत ने हैड स्टडीड, तो देखिए हैड के साथ स्टडी का third form studied, second third दोनों ही होता है। तो स्टडीड यदि हैड के साथ थर्ड फॉर्म है, आप सभी को पता है पास्ट परफेक्ट tense, जिन्हें नहीं पता है, नए हैं तो आप जान लीजिए पास्ट परफेक्ट tense में होता है लिया था, चुका था, दिया था, ऐसे। तो संत ने क्या कर लिया था, ऑल द एपिक्स, एपिक्स यानी क्या था, महाकाव्य, जैसे हो गया महाभारत हमारा महाकाव्य है ना, एंड वेदास, और वेद आपको पता है, तो सभी वेद महाकाव्यों का उन्होंने क्या अध्ययन कर लिया था या अध्ययन कर चुके थे, दोनों बोल सकते हैं आप। क्लियर हो गया। तो भाई सभी महाकाव्य वेदों का अध्ययन किया था। He never discriminated between high and low caste people, है ना। डिस्क्रिमिनेटेड मतलब क्या होता है, वह या उसने, नेवर कभी नहीं, डिस्क्रिमिनेटेड का मतलब होता है भेदभाव करना, तो उन्होंने कभी भी भेदभाव नहीं किया। बिटवीन, बिटवीन यानी बीच में, किसी भी दो लोगों के बीच में या दो चीजों के बीच में, उसे हम बिटवीन कहते हैं। ज्यादा रहते हैं तो अमंग ऐसे यूज करते हैं। हाई एंड लो कास्ट यानी ऊंची और नीची जाति, एक्चुअल में ऐसे ऊंची नीची जाति नहीं होती, लेकिन समझाने के लिए ऐसे लिखा गया है कि ऊंची, जिसे ऊंची और नीची जाति के लोगों के बीच में वो कभी भी क्या नहीं करते थे, भेदभाव नहीं करते थे। He welcomed all with open arms. He welcomed, वो क्या करते, वेलकम्ड यानी कि स्वागत करते थे, उन्होंने स्वागत किया। ऑल यानी सभी, सभी का, विथ यानी से, ओपन आर्म्स यानी खुले बाहों से, उन्होंने सभी का खुले बाहों से स्वागत किया, स्वागत करते थे, आप दोनों बोल सकते हो। अब क्या हुआ, the saint had a sturdy and tall horse. The saint यानी संत के पास, हैड यानी था, यहां पर हमने हैड का यूज देखा पास्ट परफेक्ट tense में, क्योंकि हैड के बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म था। यहाँ पे हैड के बाद कोई वर्ब है ही नहीं, ये स्टडी वर्ब नहीं है, ये विशेषण है, ठीक है, किसी की क्या विशेषता बता रहा है, तो ये स्टडी आपका, ठीक है, एडजेक्टिव है।
तो ये वर्ब का थर्ड फॉर्म रहता तब फिर दिया था, लिया था होता। केवल लिखा हुआ हैड तो उसके पास था। जैसे मैं बोलूंगा कि आई हैड अ कार, मेरे पास एक कार थी। आई हैड अ फ्रेंड, मेरे पास एक दोस्त था। तो हैड यानी कुछ चीज था किसी के पास। क्लियर है? तो अब क्या हुआ कि संत के पास अ स्टर्डी, स्टर्डी यानी होता है बहुत ही मजबूत को स्टर्डी कहा जाता है। स्टडी नहीं लिखा हुआ, स्टर्डी, बहुत लोग थोड़ा सा आर को ध्यान दें, स्टडी टाइप से लग रहा है, स्टर्डी एक मजबूत और टॉल हॉर्स यानी ऊंचा घोड़ा, लंबा घोड़ा, टॉल हॉर्स बोलते हैं। क्लियर हो गया? मजबूत और लंबा ऊंचा घोड़ा था। He loved his horse very much, वह लव्ड प्यार करते थे, हिज हॉर्स अपने घोड़े को, वेरी मच बहुत ज्यादा। He rode on his horse, और वो क्या करते थे, रोड, रोड सड़क वाली रोड नहीं है, रोड यानी राइड का सेकंड हम रोड, सवारी करते थे, ऐसे होगा, पास्ट सिंपल tense है। तो वो क्या करते थे, सवारी करते थे, ऑन हिज हॉर्स यानी अपने घोड़े पर, ऑन प्रीपोजिशन है, ऑन यानी पर, हॉर्स पर, डेली यानी रोज, फॉर जब समय बताते हैं तो फॉर का यूज करते हैं, जब समय एकदम है ना एकदम क्लियर नहीं है, जब घंटा बता रहे मिनट बता रहे तो फॉर का यूज करते हैं। एटलीस्ट कम से कम वन आवर, देखिए वन आवर घंटा बता रहा है ना, मिनट बता रहा है तो फॉर का यूज करते हैं। वही मॉर्निंग है ना, जनवरी फरवरी ये सब फरवरी आता है तो हम सिंस का यूज करते हैं। क्लियर हो गया? तो वो प्रतिदिन रोज कम से कम एक घंटा घंटा अपने घोड़े पर सवार होते थे, सवारी करते थे। ही फेड हिम न्यूट्रिशस, और वो क्या कर, फेड हिम उसे खिलाते थे, फीड का सेकंड फेड, तो खिलाता खिलाते थे, पास्ट सिंपल tense हो गया तो फीड का फेड हो जाएगा। उसे किसी घोड़े को। न्यूट्रिशियस, न्यूट्रिशियस का मतलब क्या होता है, बहुत ही पौष्टिक है ना, बहुत ही फायदेमंद, पौष्टिक। फॉडेड, सॉरी फॉडर, फॉडर यानी क्या होता है, जो जानवरों को खिलाने का जो चारा होता है उसे फॉडर कहा जाता है। देखिए बहुत सारी नई नई वर्ड आपको यहाँ पे मिल रहा है ना, बिल्कुल याद रखेंगे, फॉडर यानी चारा को फॉडर कहते हैं। तो बहुत ही पौष्टिक चारा खिलाते थे। And the horse had become very strong, और द हॉर्स घोड़ा, हैड था, बिकम यानी हो गया था, हैड बिकम यानी हो गया था, वेरी स्ट्रांग, और घोड़ा बहुत ताकतवर हो गया। The saint passed half of the day looking after his horse. The saint sant passed, pass यानी वो गुजारता था, बिताता था, ठीक है। हाफ ऑफ द डे यानी दिन का आधा दिन, यानी आधा दिन बिताता था। लुकिंग आफ्टर, लुकिंग आफ्टर यानी क्या होता है, लुकिंग आफ्टर का मतलब होता है देखभाल करने में, तो देखभाल को लुकिंग आफ्टर बोलते हैं। हिज हॉर्स, अपने घोड़े का देखभाल करने में वो आधा दिन बिता देते थे। He wouldn't tolerate anything said against his horse. वह वुडंट, वुडंट यानी वुड नॉट, नहीं करते थे। पास्ट का कुछ बता रहे हो कि उसकी है ना आदत की ऐसा करता था ऐसा नहीं करता था, तो वुडंट, वुड नॉट नहीं करते थे। टॉलरेट, टॉलरेट का मतलब क्या होता है, टॉलरेट का मतलब होता है बर्दाश्त, वो बर्दाश्त नहीं करते थे। एनीथिंग यानी कुछ भी, सेड यानी कहना, अगेंस्ट यानी विरुद्ध में, खिलाफ, हिज हॉर्स, वो अपने घोड़े के खिलाफ कुछ भी सुनना पसंद नहीं करते थे, या घोड़े की विरुद्ध कही गई किसी बात को बर्दाश्त नहीं करते थे। He loved him so much, वो उससे लव्ड प्यार करते थे, लव का लव्ड हो गया सेकंड सो मच बहुत ज्यादा प्यार करते थे। आप देखिए पास्ट सिंपल tense की सब जगह यूज हो रहा है, जहां जहां पे tense चेंज हो रहे हैं मैं आपको बताते जा रहा हूँ कि भाई यहाँ पे परफेक्ट tense है, यहाँ पे है ना, आपको बताते जाऊंगा। Sometimes some people criticised, sometimes कई बार, सम पीपल कुछ लोग, क्रिटिसाइज्ड, क्रिटिसाइज मतलब आपको बताया था कि आ, क्या करते थे वो लोग, आलोचना करते थे, यानी किसी की कमी निकालना, गलती बताना, उसे आलोचना क्रिटिसाइज करना होता है। आलोचना करते थे हिम यानी उसकी, सेइंग यानी कहकर, दैट की the saint wasted a lot of time on the animal, the saint यानी संत, वेस्टेड यानी बर्बाद करते थे, है ना, बर्बाद करते थे, अ लॉट ऑफ टाइम यानी बहुत ज्यादा समय, ऑन यानी पर, द एनिमल यानी कि सब आलोचना करते थे कि संत क्या करते थे, जानवर पर वो उन्होंने बहुत ज्यादा समय बर्बाद करते थे, बर्बाद कर दिया, तो वो सब यही बोलते थे, बहुत ज्यादा बर्बाद करते थे, सबने कहा। They were of the view that he should spend major period of his day in studying more and more. They were है ना, ऑफ द व्यू यानी उनका व्यू था, यानी उनका विचार था, व्यू यानी होता है उनका विचार था, दैट की ही शुड उन्हें चाहिए। तो जब हम किसी को एडवाइस देते हैं ना, भाई आपको ये करना चाहिए, आपको दूध पीना चाहिए, you should drink milk, easy easy बता रहा हूँ आपको, है ना, तो आपको english सीखनी चाहिए, you should learn English, तो शुड के साथ वो आपका फर्स्ट फॉर्म लगता है। देखिए स्पेंड फर्स्ट फॉर्म है, सेकंड फॉर्म स्पेंट होता है। शुड यानी चाहिए, किसी को एडवाइस देते हैं तो शायद चाहिए। तो उनका विचार था कि उन्हें क्या करना चाहिए, स्पेंड बिताना चाहिए मेजर पीरियड, मेजर यानी होता है ज्यादा से ज्यादा, उसे हम मेजर यानी मुख्य, उसे मेजर कहा जाता है। तो बताया कि भाई उन्हें क्या करना चाहिए, अधिकांश समय, मेजर अधिकांश समय ऑफ his day अपने दिन का, इन स्टडीइंग यानी पढ़ाई में, मोर एंड मोर ज्यादा से ज्यादा अपना जो समय है उसे पढ़ाई में, अध्ययन में बिताना चाहिए। घोड़े पे जानवर पे खर्च नहीं करना चाहिए। अब वो तो वैसे भी विद्वान थे भैया, इतने पढ़े लिखे थे, लेकिन ये लोगों का विचार यही था और ज़्यादा से ज़्यादा अध्ययन करने में अपना समय बिताना चाहिए, जानवर के पीछे समय बर्बाद करते हैं। The saint did not like this, तो संत को डिड नॉट लाइक दिस यानी ये पसंद नहीं आया, उसे ये बात पसंद नहीं आई। एंड लेफ्ट द विलेज, और, और द विलेज यानी गांव को लेफ्ट यानी छोड़ दिया। लीव का सेकेंड फॉर्म लेफ्ट होता है, लीव यानी छोड़ना, लेफ्ट यानी छोड़ दिया, तो देखिए ये भी सेकेंड फॉर्म है। और उन्होंने गांव को छोड़ दिया। He went to a forest, वह वेंट यानी गए, ठीक है, गो वेंट गॉन, तो हम सेकंड फॉर्म वेंट का यूज करेंगे। सब्जेक्ट के बाद वर्ब का second form past simple tense. To कहाँ गए, किसके पास गए, टू प्रीपोजिशन का यूज करते, अ फॉरेस्ट, तो वह एक जंगल गए, जंगल चले गए।
मेड अ हट, एक झोपड़ी बनाई। हट यानी होती है झोपड़ी, कुटिया को हट कहा जाता है। और एक झोपड़ी बनाई। एंड बिगेन लिविंग देयर, और बिगेन शुरू किया, बिगिन कैसे, बिगेन लिविंग यानी रहना, देयर यानी वहां, वहां रहना शुरू किया। विथ हिज हॉर्स, अपने घोड़े के साथ। विथ यानी से के लिए भी यूज करते हैं, के साथ के लिए भी यूज करते हैं, साथ के लिए भी। क्लियर है? साथ रहना शुरू किया। He passed his day either in studying और looking after his horse. He pass his day, वो उन्होंने क्या करते, पास यानी बिताते थे, हिज डे, वो अपना समय क्या करते थे, बिताते थे। किसमें बिताते थे? ईदर या तो इन स्टडिंग, या तो पढ़ाई में, और या तो लुकिंग आफ्टर हिज हॉर्स, या तो घोड़े के देखभाल में। तो ईदर और, नीदर नॉर में ना तो ना ही, ईदर और यानी या तो या ही, है ना, ऐसे यूज करते हैं। तो या तो पढ़ाई में या फिर घोड़े की देखभाल में अपना समय बिताते थे। अब क्या हुआ देखिए, अब इंटरेस्टिंग यहाँ पे थोड़ा सा मोड़ आने वाला है। People came to know about the saint, people यानी लोगों को, केम टू नो का मतलब होता है पता चला, इसे आप याद रखेंगे, कम टू नो पता चलना, केम टू नो पता चला, पता चला, अबाउट यानी के बारे में, द सेंट लोगों को संत के बारे में पता चला। नाउ एवरीबॉडी न्यू, अब हर कोई, न्यू यानी जानता था, दैट की he had a well fed and strong horse. He had उसके पास था, अ वेल फेड यानी एक अच्छे तरीके से, वेल फेड यानी अच्छे तरीके से खिलाया पिलाया गया, उसे हम क्या कहते हैं, वेल फेड। और अ स्ट्रॉन्ग हॉर्स, एक ताकतवर, स्ट्रॉन्ग यानी क्या था, मजबूत, ताकतवर, एक खिलाया पिलाया मजबूत घोड़ा था, सबको पता चल गया। Even the king wanted, even यानी यहां तक के या फिर भी, द किंग वांटेड राजा भी, है ना, चाहते थे, वांटेड, तो राजा भी क्या चाहते थे, to have a horse like this, to have यानी होना, पाना, है ना, एक घोड़ा लाइक दिस यानी इस प्रकार का। तो यहां तक कि राजा भी ऐसा ही घोड़ा रखना चाहता था कि मेरे पास भी ऐसे घोड़ा तो है यानी तो रखना। The king sent a message, तो राजा ने सेंट भेजा, S E N D send यानी भेजना, उसी का सेकंड फॉर्म में सेंट भेजा, राजा ने भेजा अ मैसेज, एक संदेश भेजा, टू किसके पास भेजा, तो टू प्रीपोजिशन यूज करेंगे, द सेंट संत के पास मैसेज भेजा, थ्रू हिज मैसेंजर, थ्रू यानी के द्वारा, के माध्यम से, हिज मैसेंजर अपने संदेशवाहक। पहले ऐसे मोबाइल वाला जमाना तो था नहीं, चिट्ठी पत्री भी ऐसे डाकघर था नहीं, तो भेजना रहता था तो किसी संदेशवाहक को चिट्ठी लिख के भेज देते थे, तो संदेशवाहक को भेजा। द मैसेंजर सेड, तो संदेशवाहक ने कहा, से का सेकंड फॉर्म सेड, ठीक है। तो दूत ने कहा द किंग वांट्स, राजा चाहते हैं, यहाँ पर ध्यान देंगे पास्ट सिंपल tense नहीं है, present simple tense है, क्योंकि वांट्स एस से ई एस लगा है, क्योंकि द किंग थर्ड पर्सन है। यदि ही सी इट किसी का नेम हो, थर्ड पर्सन सिंगुलर हो, तो वहाँ पे एस से ई एस लगा था। वांट्स, प्लेस, रन्स, ड्रिंक्स, ता है ती है, ऐसे मतलब होता है। यहीं पे मैं चाहता हूं तो I want, तुम चाहते हो you want, तो आई यू वी दे या प्लूरल बहुवचन के साथ ऐसे ई एस नहीं लगता है। क्लियर है? तो राजा चाहते हैं। अब यहीं पे द किंग वांटेड हो जाता, वांट्स के जगह ईडी जुड़ जाता, वांटेड, तो राजा चाहते थे ऐसे हो जाता, पास्ट सिंपल tense, लेकिन ये present simple tense है। राजा चाहते हैं टू सी यानी देखना, यू यानी आपसे, टू सी यानी मिलना भी होता है, यू आपसे, विथ योर हॉर्स, तो राजा आपको घोड़े सहित देखना चाहते हैं, फिर मिलना चाहते हैं। बोलते हैं ना I will see you, मैं आपसे मिलूँगा, देखूँगा, ऐसे होता है। सी यानी देखना भी होता है, मिलना भी होता है। तो राजा आपको आपके घोड़े के साथ मिलना चाहते हैं, देखना चाहते हैं। The saint agreed to go to the king's palace, तो संत अग्रीड यानी राजी हुआ, टू गो जाने के लिए, टू द किंग्स पैलेस राजा के महल, या अपॉस्ट्रोफी एस का के की, राजा के महल जाने के लिए। तो प्लेस यानी जगह, पैलेस यानी महल। विथ हिज हॉर्स, अपने घोड़े के साथ जाने के लिए राजी हो गया। Seeing such a strong and tall horse, seeing यानी देखकर, सच यानी ऐसा, एक ताकतवर, स्ट्रांग यानी ताकतवर और ऊँचा घोड़ा। The king expressed his wish, राजा ने एक्सप्रेस्ड, एक्सप्रेस्ड का मतलब क्या होता है, इच्छा व्यक्त करना, व्यक्त की, हिज विश अपनी इच्छा व्यक्त की, इजहार किया। टू हैव इट यानी उसे प्राप्त करने की, हैव इट यानी होता है उसे पाने को हैव इट बोलते हैं, उसे पाने की इच्छा का व्यक्त किया भाई कि मुझे ये चाहिए। He said to the saint, उसने संत से कहा, I know you, मैं जानता हूँ, यू यानी तुम, love your horse, love, you love your horse, तुम अपने घोड़े से प्यार करते हो। यहाँ पे देखिए यू लव योर हॉर्स, तुम अपने घोड़े से प्यार करते हो। तो यहाँ पे देखिए ता है ती है यूज हो रहा है, लेकिन ऐसे ही क्यों नहीं लगा, present simple tense बता दिया हूँ क्योंकि सब्जेक्ट में यू है। तो देखिए ता है ती है ऐसे आ रहा है। मैं जानता हूं तुम अपने घोड़े से बहुत ज्यादा प्यार करते हो। I admire your affection for it, I admire मैं प्रशंसा करता हूं, तारीफ करता हूं। योर अफेक्शन, अफेक्शन है स्नेह, जो प्यार होता है स्नेह को अफेक्शन कहा जाता है। क्लियर है? तो मैं जो घोड़े के लिए तुम्हारा प्यार है, है ना, उसे क्या करता हूं, घोड़े के प्रति तुम्हारी स्नेह की प्रशंसा करता हूं, तारीफ करता हूं। But if you do not mind, यदि आपको कोई, डू नॉट माइंड का मतलब क्या होता है, यदि आपको कोई आपत्ति ना हो, ऐसे नहीं कि यदि आपका दिमाग ना हो, आपका मन ना हो, डू नॉट माइंड यानी यदि आपको कोई परेशानी ना हो, यदि आपको कोई आपत्ति ना हो, I would like to buy it, I would like to, would like to का यूज कब करते हैं, मैं करना चाहूंगा, मैं ऐसे करना चाहूंगा, मैं लेना चाहूंगा, दौड़ना चाहूंगा, तो आई वुड लाइक टू का यूज करते हैं। और first form, I would like to buy, मैं खरीदना चाहूंगा, इट यानी इसे, एट एनी कॉस्ट, एट यानी पर, जब कॉस्ट बताते हैं एट का यूज करते हैं, एनी कॉस्ट, किसी भी कीमत पर मैं इसे खरीदना चाहूंगा यदि आपको कोई आपत्ति ना हो। The saint humbly decline saying that, संत ने हम्बली का मतलब होता है बहुत ही विनम्रता पूर्वक, डिक्लाइन यानी होता है मना कर दिया, सेइंग that ऐसा कहकर, क्या कहते हुए मना किया कि he loved the horse like his own son, he loved वह प्यार करता है, पास्ट सिंपल tense, ठीक है, द हॉर्स यानी घोड़े को, लाइक यानी जैसे, his own सन यानी खुद के बेटे के जैसे वह अपने घोड़े से प्यार करता है, यह कहते हुए उसने हम्बली यानी विनम्रता, विनम्रता पूर्वक मना कर दिया कि नहीं भाई, वो बच्चे के जैसा प्यार करता हूं। द किंग बेड फेयरवेल, तो राजा ने बेड फेयरवेल का मतलब क्या होता है, विदाई देना, उसे बेड फेयरवेल कहते हैं, विदाई दी टू द सेंट, संत को, and gave him many presents, और गेव यानी दिया, गिव कैसे करूं, गेव दिया, यहीं पे गिव्स हिम तो उसे देता है, ऐसे हो जाता। मैनी प्रेजेंट्स यानी बहुत सारे उपहार, बहुत सारे उपहार दिए। अब देखिए क्या हुआ, अब राजा ने, राजा ने तो कुछ नहीं कहा, अभी बोला चलो बच्चे के ऐसा प्यार करता है, करते हैं तो अब कोई बात नहीं, अच्छे से खुशी खुशी उन्हें विदाई दे दिया। लेकिन अब क्या हुआ देखिए, after a few days, a few days माना था कुछ दिनों के बाद, अ फ्यू डेज यानी कुछ दिनों के बाद, the leader of robbers, the leader, leader यानी होता है मुखिया, सरदार, ऑफ रॉबर्स, रॉबर्स यानी लुटेरे, रॉबरी बोलते हैं ना, लूट हो जाना उसे रॉबर्स, लुटेरों का सरदार कोकू, उसका नाम कोकू था, came to know about the, came to know, तो कोकू केम टू नो अभी आपको बताया था, केम टू नो क्या होता है बताइए, ध्यान दीजिए, पता चला, अबाउट के बारे में, द, ठीक है, किसके बारे में पता चला उसे, ये भी देखिए, इसको भी आप नोट कर लीजिए, ग्रैंजर, इसे और कुछ नहीं पढ़ेंगे, मैं बोल के भी नहीं बताऊंगा तो वही मन में बैठ जाएगा। ग्रैंजर, ग्रैंजर, ग्रैंजर का मतलब होता है उसकी जो महिमा होती है ना, उसकी जो है ना महिमा, शान, उसे हम ग्रैंजर कहते हैं। वैभव, ऐश्वर्य, सो बहुत सारा मतलब होता है। तो उसकी जो शान के बारे में, घोड़े की महिमा के बारे में जब उसे पता चला, ऑफ द हॉर्स यानी घोड़े की महिमा के बारे में, तो ग्रैंजर लिख लेंगे। ग्रैंजर यानी शान, महिमा, ऐसे होता है, ऐश्वर्य, बहुत सारा मतलब होता है। पता चला, he also knew that the king wanted to buy it, और ही ऑल्सो न्यू दैट, उसे भी न्यू यानी पता चला, उसे क्या पता चला, दैट कि the king wanted to buy it, और उसे यह भी पता चला कि राजा उसे खरीदना चाहते हैं। But the saint had declined his offer, लेकिन संत ने हैड डिक्लाइन, यहां पे हैड के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म, मना कर दिया था, मना कर दिया, ऐसे यूज होगा हिज ऑफर। लेकिन वह यह भी जानता था कि राजा खरीदना चाहता था, लेकिन संत ने उसका प्रस्ताव अस्वीकार कर दिया, प्रस्ताव को ठुकरा दिया, वो जान गया, पता चला। कोकू हैड रियलाइज दैट, तो कोकू फिर यहाँ पे देखिए हैड के साथ रियलाइज थर्ड फॉर्म है, तो कोकू को है ना क्या हुआ, एहसास हुआ दैट की इट वाज इम्पॉसिबल, ये असंभव था, क्या था, असंभव था, to make the saint agree, है ना, एग्री यानी होता है सहमत होना, यानी संत को अग्री करना। मेक का यूज क्यों किया गया है, ये पॉजिटिव वर्ब है, लिख लीजिए मेक या लेट का यूज करते हैं पॉजिटिव वर्ब। मेक का यूज कब करते हैं, जब संत कुछ नहीं कर रहा है, आप उससे कुछ करवाओगे तब मेक का यूज करते हैं। मेक द सेंट एग्री यानी कि ये बहुत क्या है, असंभव है। क्या असंभव है कि संत को to part with the horse, to part यानी होता है अलग करना, द हॉर्स, कि ये असंभव है संत को घोड़े से अलग करना, असंभव है। तो संत घोड़े से अलग नहीं हो रहा है, आप चाह रहे हो कि उसे घोड़े से अलग करवाना, तो किसी से कुछ करवाना चाह रहे हो, तो इसलिए वहां पे मेक का यूज किया था, पॉजिटिव वर्ब है। तो बोला यह असंभव है घोड़े को, मतलब संत को घोड़े से अलग कर पाना। नीदर अंडर एनी एलुरमेंट, है ना, नॉट अंडर एनी थ्रेट। तो एलुरमेंट का मतलब क्या होता है, नीदर ना तो अंडर यानी के भीतर या, है ना, एनी एलुरमेंट, एलुरमेंट का मतलब होता है प्रलोभ, प्रलोभन, यानी जिसे हम क्या बोलते हैं लालच बोल सकते हैं, है ना, बिना किसी लालच, नॉर न तो, न तो न ही, ऐसे अंडर एनी थ्रेट। तो भाई इसका मतलब क्या हुआ कि वो समझ गया था कि असंभव था कि इसे किसी भी प्रकार के न तो प्रलोभन, न तो लालच में और न ही किसी धमकी से उसे घोड़े से अलग किया जा सकता है। तो यहाँ पे नीदर नॉर का यूज मिला, न तो न ही, न तो किसी लालच से और न ही किसी धमकी के अंदर उसे हम क्या कर सकते हैं, घोड़े से अलग कर सकते हैं। One day Koku came to the saint's hut in the forest. एक दिन कोकू केम, केम किसका सेकंड फॉर्म है, कम का, कम केम कम, तो हम सेकंड फॉर्म केम का यूज करेंगे, ठीक है, फर्स्ट और थर्ड फॉर्म कम कम ही होता है। तो एक दिन कोकू केम यानी आया, किसके पास आया, तो हम टू का यूज करेंगे प्रीपोजिशन। द सेंट्स हट, ये समझ गया अपोस्ट्रोफी एस काके की संत के झोपड़ी में आए, इन द फॉरेस्ट यानी जंगल में संत के झोपड़ी में एक दिन कोकू आया ऐसे। द सेंट वेलकम्ड हिम, संत ने वेलकम यानी स्वागत किया, हिम यानी उसका, ऑल्दो हालांकि, ही वॉज अवेयर दैट, वह है ना, वो क्या थे, अवेयर यानी सावधान थे, सचेत थे, जागरूक थे, दैट की Koku was a famous robber, Koku एक फेमस यानी क्या होता है, प्रसिद्ध लुटेरा था। वो क्या है, जानते थे कि कोकू एक प्रसिद्ध डाकू था, But he was not afraid of him, लेकिन he was not afraid of him, लेकिन वो उससे भयभीत नहीं थे। क्या थे? उससे डरे नहीं थे। Koku saw the horse, Koku ने घोड़े को देखा। सॉ क्यों बोला, समझ गए, सी सॉ सीन, तो सॉ का यूज करेंगे। कोकू ने घोड़े को देखा and like it very much, और उसे बहुत पसंद आया। अरे वाह क्या घोड़ा है। He plan to take away the horse, और उसने प्लान योजना बनाई, टेक अवे यानी होता है ले जाने का, द हॉर्स घोड़े को ले जाने का किसी भी तरह से, है ना। टेक अवे यानी छीन लेना भी होता है, तो घोड़े को छीन लेने का, ले जाने का। फ्रॉम हिम यानी उससे ले जाने का प्लान बनाया, योजना बनाया। सम वे यानी किसी तरीके से, और या द अदर, और या अदर का मतलब क्या होता है, किसी ना किसी तरीके को और या अदर के लिए हम यूज करते हैं, ठीक है। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो ये यही बोला भाई, इसने यही कोशिश की कि किसी ना किसी प्रकार से वो क्या करे, उसे किसी ना किसी तरीके से, ठीक है, उसे सम वे और द अदर ऐसे बोलते हैं। तो भाई उसने बोला किसी ना किसी तरीके से घोड़े को इससे ले जाने का उसने प्लान बनाया, छीन लेने का। ऑल्दो ही न्यू, हालांकि, ऑल्दो यानी हालांकि लिख लीजिए ना, जबकि, हालांकि ऐसे मतलब, ही न्यू वो जानता था, न्यू किसका सेकंड वर्ड, नो का, के एन ओ डब्ल्यू, यहां पर भी के साइलेंट होता है, न्यू वो जानता था, दैट की, दैट यानी जो, वह, की, बहुत सारा मतलब होता है। It was not an easy job, it was not ये नहीं था, एन इजी यानी एक आसान जॉब यानी काम, वो जानता था कि ये आसान, आसान काम नहीं है, इजी, क्योंकि हिंदी का ई का ध्वनि हो रहा है, इजी ऐसे, तो आप हिंदी का देखेंगे ना, ई आ आ ई ई उ उ ए ए ओ ओ, तब फिर एन लगाना है। English का ए ई आई यू मत देखिए, गल-, गलत हो जाता है उसमें हमेशा। अम्ब्रेला में यू से स्टार्ट होता है, वहां पे एन लगता है, एन अम्ब्रेला, क्योंकि अ ध्वनि निकल रहा है। यूनिवर्सिटी वहां पर भी यू से स्टार्ट होता है, लेकिन वहां पे ए यूनिवर्सिटी का यूज होता है, क्योंकि ध्वनि में हिंदी में यू बोल रहे हैं, यूनिवर्सिटी या आ रहा है, ये ध्यान रखेंगे। When Koku came out of the hut, जब कोकू केम आउट यानी बाहर आया, कम का केम हो गया फिर आया, ऑफ द हट यानी झोपड़ी से जब वो बाहर आया, ही थ्रेटन द सेंट, उसने संत को धमकाया, थ्रेटन यानी धमकाया। Either you gift this horse, या तो तुम इस घोड़े को गिफ्ट दे दो, उपहार में दे दो, टू मी यानी मुझे, हैप्पीली यानी खुशी से, और या तो, ईदर और या तो, है ना, I shall manage my own ways, मैं अपने हिसाब से मैनेज कर लूंगा, अपने हिसाब से मैं प्रबंध कर लूंगा। क्लियर है? उसने वही बोला कि भाई या तो तुम इस घोड़े को खुशी से मुझे उपहार में दे दो, या मैं इस घोड़े को अपना तरीका अपनाऊंगा, मैनेज कर लूंगा। ओन वेज यानी होता है अपने खुद का तरीका। To get this beautiful horse, get यानी प्राप्त करना, this beautiful horse from you, तुमसे सुंदर घोड़े को लेने का मैं अपना तरीका अपना लूंगा, या तो फिर तुम क्या करो, खुशी से इसे दे दो मुझे। धमकाना शुरू कर दिया।
The saint refused to part with his horse. संत ने रिफ्यूज मना कर दिया, इनकार कर दिया। टू पार्ट, टू पार्ट का मतलब होता है, बताया ना आपको, बिछड़ना, अलग होने को टू पार्ट कहते हैं। तो उसने क्या किया, मना कर दिया विथ his horse, अपने घोड़े के साथ अलग होने से मना कर दिया। And began keeping a strict, strict vigil, है ना, एक साथ स्ट्रिक्ट विजिल ऑन इट। तो यहाँ पे आप देखेंगे, ठीक है, स्ट्रिक्ट, सॉरी विजिल है, ज, ज है ना, विजिल, ऐसे विजिल होता है। तो विजिल का मतलब क्या होता है, क्योंकि जी के साथ यदि आई हो, ई हो या वाई हो ना, तो जी का ग का जगह ज हो जाता है, तो विजिल ऐसे हो गया, विजिल भी बोल सकते हैं। स्ट्रिक्ट विजिल मतलब होता है कड़ी निगरानी, सख्त निगरानी। और उसने कीपिंग यानी रखना शुरू कर दिया, एकदम कड़ी निगरानी रखना शुरू कर दिया, ऑन इट यानी उस पर मना कर दिया कि नहीं भाई मैं तो दूँगा नहीं, और उसने कड़ी निगरानी रखना शुरू कर दिया संत ने। अब क्या हुआ, इवन एट नाइट यानी रात को भी, रात को भी कड़ी निगरानी रखना शुरू कर दिया, पता नहीं कब लेके भाग जाएगा। He guarded his horse so that nobody could steal him. He guarded, और उसने क्या किया, गार्डेड, गार्ड का होता है गार्डेड यानी होता है उसकी पहरेदारी करना, ठीक है। क्या किया उसने, पहरेदारी की, हिज हॉर्स यानी अपने घोड़े की रखवाली करता था। सो दैट, सो दैट एक साथ रहता है, मतलब अलग अलग लिखा होता है, लेकिन सो दैट का मतलब एक साथ निकालते हैं, ताकि, सो दैट ताकि, नोबडी यानी कोई भी नहीं, कुड यानी सके, स्टील हिम उसे चोरी कर सके। कुड किसका सेकंड फॉर्म है, कैन का, कैन का हो जाता है कुड। ये, ये मोडाल्स में आता है, इसे मॉडल्स भी बोल देते हैं, मॉडल्स यानी कैन, कुड इसका यूज होता है, शुड, ये सब मॉडल्स में आते हैं। कैन की जगह कुड, कैन यानी सकता है, कुड यानी सकता था, ऐसे। तो उसने बोला कि भाई, मतलब उसने क्या करी, पहरेदारी करने शुरू कर दी ताकि कोई चोरी ना कर सके। तो स्टील यानी चोरी करना ही मैंने उससे, उसे चुरा ना सके। वन डे, एक दिन, when the saint was riding on his horse, जब द सेंट यानी संत, वाज राइडिंग, वाज के साथ आईएनजी फॉर्म लगा तो रहा था, रही थी, पास्ट कंटिन्यूअस tense. जब संत ऑन हिज हॉर्स यानी अपने घोड़े पर, घोड़े की सवारी कर रहा था, ही सॉ उसने देखा, एन ओल्ड मैन एक बूढ़े आदमी को, है ना, टॉटरिंग, बूढ़े आदमी को टॉटरिंग यानी था लड़खड़ाना को टॉटरिंग बोलते हैं, लड़खड़ाते हुए देखा। ही डिसमाउंटेड, है ना, डिसमाउंटेड, माउंट यानी होता है चढ़ना, डिसमाउंटेड यानी होता है उतरना, तो माउंट यानी होता है किसी चीज में चढ़ना, घोड़े पर, तो वो उतर गया फ्रॉम द हॉर्स, ठीक है, घोड़े से उतरा, and asked the old man about his problem, और पूछा, आस्क का आस्क, ठीक है, बूढ़े आदमी से, अबाउट यानी के बारे में, हिज प्रॉब्लम उसकी समस्या के बारे में पूछा, भाई क्यों लड़खड़ा रहे हो, क्या है, कैसे है। द ओल्ड मैन सेड, बूढ़े आदमी ने कहा दैट की he wanted to go to a nearby village, वो चाहता है, है ना, क्या चाहता था, टू गो यानी जाना, to a nearby village, nearby यानी पास के गाँव में, कहाँ जाना चाहता था, टू प्रिपोजिशन यूज किया। टू गेट, टू गेट यानी प्राप्त करने के लिए, पाने के लिए, ट्रीटमेंट फॉर हिमसेल्फ, ट्रीटमेंट यानी तो इलाज, फॉर हिमसेल्फ, तो वो खुद का अपना इलाज कराना चाहता था, इलाज पाने के लिए वो पास के गाँव में जाना चाहता था, उसने बताया। The saint pitied him and help him sit, है ना, संत ने क्या किया, पिटेड हिम यानी उस पर, जैसे बोलते हैं ना पिटी का पिटेड हो गया, पिटेड मतलब होता है दया आई, उस पर दया आ गई, एंड हेल्प्ड हिम और उसका मदद की, सिट ऑन हिज हॉर्स, अपने घोड़े पर बैठाकर, ठीक है, क्लियर हो गया। तो भाई उस पर दया आई, उसने अपने घोड़े पर उसे बैठने में मदद की। He was himself walking on foot, और ही वॉज यानी वो क्या कर रहे थे, हिमसेल्फ यानी खुद वॉकिंग चल रहे थे, वॉज के साथ आईएनजी फॉर्म, वो खुद चल रहे थे, ऑन फुट यानी होता है पैदल को ऑन फुट बोलते हैं, खुद पैदल चल रहे थे। Only after a few step, सिर्फ आफ्टर ए फ्यू स्टेप का मतलब होता है सिर्फ कुछ कदम चलने के बाद, द ओल्ड मैन, बूढ़ा आदमी, ठीक है, स्ट्रेटन्ड हिमसेल्फ, स्ट्रेटन्ड का मतलब क्या होता है, स्ट्रेटन का मतलब यहाँ पे जैसे हम बोलते हैं ना कि अपने आप को, जैसे हम क्या बोल सकते हैं कि दिखाना, ठीक है, और उसने क्या किया, आ, यहाँ पे आप देख सकते हैं बैठने के मतलब, और इसका मीनिंग जैसे हम, आ, जैसे हम यहाँ पे बोल सकते हैं, जैसे स्ट्रेट यानी हो गया ना सीधा, है ना, वैसे स्ट्रेटन यानी हिमसेल्फ खुद को, अच्छा हाँ ये स्ट्रेटन यानी होता है खुद को सीधा किया, यानी कि जैसे बूढ़े आदमी क्या होता है झुक के बैठते हैं ना, तो इसने उस बूढ़े आदमी ने खुद को सीधा कर लिया, यानी सीधी सी बात है झुका हुआ था लेकिन वो खुद को सीधा कर लिया। पुल द रेन, है ना, पुल यानी खींचा, द रेन, ये वाला रेन यानी क्या होता है, ये वाला रेन का मतलब लगाम होता है, ठीक है, लगाम को खींची, है ना, and spurred the horse, sorry spurred the horse to run, spurred the horse to run का मतलब क्या होता है, घोड़े को दौड़ने के लिए प्रेरित किया, उसे स्पर्ड बोलते हैं, दौड़ने के लिए प्रेरित किया। द सेंट वाज सरप्राइज, संत आश्चर्यचकित था, हैरान था, to learn that, learn that यानी होता है समझने में, है ना, तो उसे जानकर है, लर्न दैट यानी जानकर यह आश्चर्य हुआ। The person who pose himself, जो व्यक्ति था, हु पोज, पोज यानी होता है अपने आप को दिखाना, जिसने अपने आप को खुद को दिखाया, बताया, to be an old man, एक बूढ़ा आदमी जिसने अपने आप को दिखाया, was the same robber Koku, was यानी था, द सेम रॉबर यानी वही डाकू कोकू था। बहुत अच्छी एंडिंग होने वाली है, बस यहाँ और थोड़ा सा बचा हुआ है, बहुत अच्छी एंडिंग है। और ये वही डाकू था कोकू, वो बूढ़ा आदमी बन के बेवकूफ बनाने के लिए वो चढ़ गया और वहां से स्पीड से क्या करने लगा, अपने आप को सीधा किया और घोड़े को दौड़ने के लिए कहा, भागने का। The saint called Koku and said, संत ने कोकू को पुकारा, है ना, कॉल्ड यानी क्या होता है, बुलाया, पुकारा, दोनों होता है। तो बुलाया और कहा, I know, मैं जानता हूं, present simple tense, I can not live, मैं नहीं रह सकता, तो कैन के साथ या कैन नॉट के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का यूज होता है लिव। मैं नहीं रह सकता विदाउट यानी के बिना, दिस हॉर्स, मैं जानता हूं मैं इस घोड़े के बिना नहीं रह सकता। But I won't compel you, लेकिन I want है ना, तो वॉन्ट क्या है, विल नॉट, तो उसे वॉन्ट कहते हैं, ठीक है। तो कंपेल, तो ये क्या बोल रहा है, मजबूर करना, लेकिन मैं तुम्हें मजबूर नहीं करूंगा। टू रिटर्न द हॉर्स, घोड़े को लौटाने के लिए मैं तुम्हें मजबूर नहीं करूंगा। आई रिक्वेस्ट यू, मैं तुमसे प्रार्थना करता हूं, नॉट टू टेल, नहीं बताने की, दिस इंसिडेंट, इस घटना को, टू अदर्स, दूसरों से, कि भाई मैं तुम्हें घोड़े को ले जाने से मजबू-, मतलब मना तो नहीं कर, नहीं कर सकता, लेकिन मैं तुमसे एक रिक्वेस्ट करता हूं कि तुम इस घटना के बारे में किसी को भी ना बताएं। कोकू वाज सरप्राइज्ड, कोकू आश्चर्यचकित था, हैरान था, to hear the saint's word, सन्त के वाक्य को सुनकर, शब्द के सं-, सन्त के शब्दों को सुनकर कि भैया क्या बोल रहे हैं। बट कुड नॉट अंडरस्टैंड, लेकिन समझ नहीं पाया, समझ नहीं सका। वाई ही रिक्वेस्टेड हिम, क्यों वो उससे विनती कर रहे थे, है ना, विनती किया, past simple tense, to keep this incident a secret, a secret नहीं, एक राज रखने के लिए। तो भाई उसने वही कहा कि मुझे समझ नहीं आ रहा है कि, है ना, कि ये मुझे मना करने के लिए, इस घटना को गुप्त रखने के लिए क्यों बोल रहे हैं, राज रखने के लिए क्यों कह रहे हैं, समझ नहीं आया उसे। ही स्टॉप्ड, वह रुका, and asked the saint to explain. अब आस्क्ड यानी पूछा नहीं, आस्क्ड यानी कहा, किसी को कुछ करने के लिए कहने को भी आस्क्ड कहा जाता है। और संत से एक्सप्लेन यानी समझाने के लिए कहा कि भाई समझाओ मुझे, आप क्यों राज रखने के लिए बोल रहे हो। द सेंट सेड, संत ने कहा, if people come to know, देखिए केम टू नो हमने पढ़ा था, अब यहाँ पे कम टू नो ये प्रेजेंट में है। यदि लोगों को पता चलता है अबाउट दिस इंसिडेंट, इस घटना के बारे में, they will not help the poor और old man in future. They will not help, तो वो दे यानी वे है ना, वे लोग मदद नहीं करेंगे, विल गागी के फ्यूचर tense, वो मदद नहीं करेंगे। द पुअर यानी गरीब, और या ओल्ड मैन बूढ़े व्यक्ति के, तो बहुत सारे आदमी को मैन बोलते हैं, एक आदमी होगा तो एक old man, M A N singular और ये प्लूरल। इन फ्यूचर यानी भविष्य में, पुअर यानी गरीब भी होता है, बेचारा भी होता है, ठीक है। तो कभी भी वे लोग है ना किसी बेचारे या किसी गरीब या बूढ़ों की मदद नहीं करेंगे, इसलिए किसी को मत बताना। I wish people do not lose faith in other, इसे लॉस नहीं पढ़ेंगे, लूज पढ़ेंगे, ठीक है। I wish है ना, मेरी इच्छा है, Do not lose faith in others, मैं चाहता हूं, तो I wish यानी ऐसा होता है, मैं चाहता हूं कि लोग दूसरों पर विश्वास न खोएं। लूज यानी होता है खोना, फेथ यानी विश्वास, मैं चाहता हूं कि लोग दूसरों पर विश्वास ना खोएं। सेइंग दिस द सेंट, ऐसा कहकर संत ने turn back with tears in his eyes, turn back यानी वापस वो मुड़ गए, विथ टीयर्स यानी आंसुओं के साथ, इन हिज आईज यानी अपने आंखों में आंसू लेकर वो वापस लौट गए। एंडिंग देखिए बस इतना सही है, अपने आंखों में आंसू लेके वो वापस वहां से लौट गए, इतना कह कर कि भाई किसी को भी मत बताना, नहीं तो लोगों का भरोसा उड़ जाएगा, वो कभी भी किसी गरीब और बूढ़ों की मदद नहीं करेंगे, क्योंकि उन्हें पता चल रहा है कि लोग ऐसे धोखा देते हैं। Koku went away with the horse, और कोकू वेंट अवे यानी वापस चला गया, विद द हॉर्स यानी जहां जाना था वो, है ना, वो वापस चला गया घोड़े को लेकर जहां उसे जाना था। बट द सेंट्स वर्ड्स, लेकिन संत की वाणी यानी संत के जो शब्द थे, यही हमारा टाइटल है ना, सेंट्स वर्ड, केप्ट रिवर्बरेटिंग, ठीक है। रिवर्बरेटिंग का मतलब क्या होता है? रिवर्बरेटिंग का मतलब होता है मतलब गूंजना, प्रतिध्वनि को रिवर्बरेटिंग कहते हैं। तो केप्ट यानी रहा, कीप का केप्ट, क्या करता रहा? गूंजते रहे उसके कानों में, इन हिज ईयर्स लिखा हुआ है, उसके कानों में सन्त के शब्द गूंजते रहे, किसी को मत बताना, ऐसे होगा धोखा हो जाएगा, बेचारे उसके कान में गूंजता रहा। The more he thought about the word, the more यानी जितना ज्यादा वो थिंक का थॉट अबाउट द वर्ड, उसने जितना ज्यादा वो उस शब्द के बारे में उसने सोचा, ऑफ द सेंट यानी शब्द के, सॉरी संत के शब्द के बारे में जितने, जितना ज्यादा वो सोचता, the more he felt guilty, उतना ज्यादा उसे गिल्टी महसूस होती थी। गिल्टी यानी क्या होता है? अपने आप को दोषी महसूस करना, अपराधी महसूस करना। जितना ज्यादा वो संत के शब्द के बारे में सोचता था, उतना ज्यादा उसे लगता था कि मैं अपराधी हूं, मैंने गलत किया है। एंड अल्टीमेटली, अल्टीमेटली का मतलब होता है अंततः, आखिरकार, और आखिरकार अ टाइम केम, एक समय आया, व्हेन ही फाइनली डिसाइडेड, जब उसने फाइनली यानी आखिरकार फैसला लिया, to return the horse to the saint, संत को घोड़ा लौटाने का फैसला लिया। He went to the hut, वो झोपड़ी गया, ऑफ द सेंट, संत की झोपड़ी गया, क्वाइटली यानी चुपचाप, एंड लेफ्ट द हॉर्स, और घोड़े को छोड़ दिया, आउटसाइड यानी बाहर, हिज हट यानी उसकी झोपड़ी के, and hid himself behind a tree, hid छिपाया, हिड किसका सेकंड फॉर्म है? H I D hide, hide का सेकंड फॉर्म होता है हिड, ठीक है। तो और उसने अपने आप को छिपा लिया, बिहाइंड यानी पीछे, अ ट्री एक पेड़ के पीछे अपने आप को छिपा लिया। नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली सुबह, when the saint woke up, जब संत जागा, वेकअप का वोकअप है ना, जब संत उठे, He was happy, वो खुश थे, sorry he was happily surprised, वो खुशी से क्या हो गए थे, आश्चर्यचकित रह गए। टू सी हिज हॉर्स, अपने घोड़े को देखकर आश्चर्यचकित रह गए खुशी से। ही हग्ड हिज हॉर्स, उसने हग, हग का सेकंड में हग्ड, गले लगा लिया, हिज हॉर्स अपने घोड़े को, लाइक हिज ओन सन, अपने खुद के बेटे के जैसे। And tears rolled on his cheeks, और उनके क्या हुआ, उनके गालों पर आंसू छलक पड़े, यानी गाल तक आंसू बह के आते उसे रोल्ड ऑन हिज चीक्स ऐसे बोलते हैं, तो उनके गालों पर आंसू छलक पड़े। The robber saw the affection of the saints for his horse, और जो डाकू था है ना, उसने क्या देखा, बिहाइंड द ट्री, यानी पेड़ के पीछे से संत का घोड़े के प्रति जो स्नेह था उसे देखा। एंड देन वेंट अवे, और वहां से चला गया। तो आपने देखा कि जो शब्द, जो सन्त के शब्द थे, उसने है ना, ना उसने जो संत थे ना उसने डाकू को मना किया, ना ही उसने किसी प्रकार का ताकत का उपयोग किया, न ही किसी प्रकार का उसे शाप दिया, ना ही और किसी प्रकार के राजा से मदद मांगा, कुछ भी नहीं किया उसने। बस एक ही शब्द कहा कि ठीक है, आज तुम मुझे धोखा दे के इसे ले जा रहे हो, बट एक काम करना, इसके बारे में किसी भी, है ना, किसी को भी इस वाकया के बारे में, इस घटना के बारे में, इंसिडेंट के बारे में मत बताना, क्योंकि लोगों का भरोसा उठ जाएगा गरीब और बूढ़ों व्यक्ति, बूढ़े व्यक्तियों पर। यदि भाई, जैसे सीधी सी बात है, आप, आपके साथ भी ऐसा होता है, हमारे साथ भी कई बार हुआ है, बहुत से लोग जो भीख मांगते हैं, आपने देखा होगा, वाकई में बहुत से लोग, अ, ऐसे रहते हैं, दिव्यांग रहते हैं, या उनका शरीर ऐसे नहीं रह पाता कि वो लोग काम कर पाए, तो हम उससे क्या करते हैं, भीख में या दया करके या उनकी मदद के लिए, है ना, भीख भी ना बोले तो मदद के लिए हम उनको कुछ पैसे दे देते हैं कि चलिए भाई इनकी मदद हो जाए, अच्छी बात है। लेकिन मेरे साथ ही ऐसे हुआ था, मैंने एक बार एक बूढ़ी औरत थी और उसका बेटा था, वो भी कमज़ोर ही दिख रहा था, तो मैंने उसे कहा कि भाई आपकी ये, आप तो काम कर सकते हो। बोले नहीं भाई मुझे भी काम करने से थकान आती है, ऐसे वैसे बहाना वहाना बनाया, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, दवाई लेनी है, ये वो, और बहुत ज़्यादा बूढ़ी थी, गरीब जैसे थी, तो मैंने उसे दे दिए जितना भी रुपए दिए, मतलब ठीक ठाक ही मैंने रुपए दे दिए। तो वहाँ पे, अ, एक ऐसे चना बूट होता है, हमारे तरफ चना होता है ना, चना बूट बोलते हैं छत्तीसगढ़ी में हम लोग, अब वहाँ क्या बोलते हैं पता नहीं। तो वो मैं लेने के लिए रुका था, तो वो मुझे चना बूट वाली ने कहा कि अरे सर आपने पैसा क्यों दिया उसे? मैंने बताया भाई बेचारी तकलीफ़ में है। बोले आप दो मिनट रुकिए। मैंने बोला ठीक है देखता हूँ। बगल में ही वो जो शराब वगैरह मिलता है ना, भट्टी जो होती है, वहाँ पे बगल में शराब की भट्टी थी। और यकीन मानिए, अब खैर मैं तो कभी झूठ बोलूँगा नहीं, मैं गुरु हूँ, गुरु कभी झूठ, गुरु को कभी नहीं बोलना चाहिए। वो दोनों शराब लेके आए और वो उसकी माँ भी पी और वो बेटा भी पिया सामने में वहाँ पे। अब मैं उनको तो खैर कुछ बोलने ना जाऊँ, वहाँ पे उस जगह में जाना भी सही नहीं है। मैंने देखा, मैंने बोला क्या ऐसे ही करते? बोले ये लोग ऐसे ही करते हैं, यहाँ पे रहते हैं लोग, दया है ना, दया खा के लोग इस पे पैसा देते हैं। अरे भाई दिन भर में कोई लोग आजकल तो वैसे भी पचास पच्चीस पैसे का ज़माना रहा नहीं, एक रुपया पाँच रुपया रखते हैं, दो दो रुपये का सिक्का ज़्यादा चलता है, तो दो दो रुपये करके भी एक घंटा भी बैठ जाते हैं ना, तो अच्छा खासा पैसा का ये लोग यही काम करते हैं। उसके बाद से अब ऐसा हुआ, उसके बाद से मैं किसी को भी मदद करने जाता हूँ, मेरे मन में यही आता है इस पैसे का लोग शराब तो नहीं पीते होंगे। तो ये ऐसा होता है जो संत ने कहा कि भाई इस बारे में ऐसे मैं किसी को बता दिया, मैंने आपको बता दिया, अब आपके मन में भी ऐसा आ गया होगा अरे किसी को दूं तो ऐसे तो नहीं है, ठीक है। वैसे मदद करनी चाहिए भाई, आपका है ना, भगवान ये देखते हैं कि आपने जो मदद की है उसका फल आपको मिलेगा। वो उसका क्या उपयोग कर रहा है वो अलग चीज़ है, बट आपने किसी की हेल्प की है तो भगवान, आपने अच्छे मन से मदद की है ना लोग की, तो उसका आपको अच्छा फल मिलेगा। और कई लोग ये भी बोलते हैं कि आपने पैसा दिया उसका वो कोई गलत उपयोग कर रहा है तो उसका पाप आपको लगेगा। भैया हमें पता थोड़ी है, हम तो अनजाने में दे रहे हैं ना। हाँ, जानबूझ के हम दे कि ये इसका बंदूक लेगा, इसका बम लेगा, इसका किसी को मारेगा काटेगा तो पैसा देंगे तो पाप लगेगा। हम अनजाने में दे रहे हैं, हमें नहीं पता इस पैसे का वो क्या करने वाला है, तो हमें कोई पाप नहीं लगने वाला, कोई इसका बुरा हमारे साथ नहीं होने वाला है, हम तो भाई सही भावना से दे रहे हैं। तो वैसे ही यहाँ पे उन्होंने कहा संत ने कि भाई किसी को बताना मत, नहीं तो लोग यही सोचेंगे कि चोर डाकू है या फिर है ना लंगड़ा लंगड़ाने का एक्टिंग कर रहा है, गाड़ी रोकेंगे, पकड़ पता चला गाड़ी चोरी करके भाग गया, तो लोग ऐसे कभी भी किसी की मदद नहीं करेंगे। तो ये थी आज की स्टोरी, ये थी आज की मोरल। थोड़ा सा टाइम ज़्यादा ले लिया लास्ट में मैंने, उसके लिए सॉरी। देखिए लगातार मैं चालीस मिनट पैंतालीस मिनट हो गए होंगे मेरे ख्याल से, कहीं पे भी एक भी बार नहीं रुका मैं, लगातार क्लास लेते रहा। और आपको यदि आज की क्लास पसंद आई हो, नए नए वर्ड्स की मीनिंग, आज की स्टोरी का मोरल यदि पसंद आया हो तो प्लीज़ आप लोग लाइक करेंगे, शेयर करें, कमेंट जरूर कर दिया करें, एक कमेंट तो कर दिया करें कि हाँ सर अच्छा लगा कि बुरा लगा, तो मेरे लिए उतना ही बहुत अच्छा होता है। इतना मेहनत किया हूँ, इतनी मेहनत की हूँ आप लोगों के लिए, उसका फल यही है कि आपके अच्छे अच्छे जो कमेंट्स आते हैं। यदि कोई कमी है वो भी बताइए, कैसी वीडियो चाहिए वो भी बताइए। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम में दे दूंगा, टेलीग्राम vishnu ATP सर्च करके ज्वाइन कर लेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे। नए हैं तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लोगों की भलाई ऐसे करते ही रहें, आपकी भलाई जरूर होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।